स्लाम अलेकुम दियर स्टुदेंट्स वेलकम टू ग्रीट साइंस अकेडमी इस अब्दूलकदीर मालिक। दियर स्टुदेंट्स आज हम गेस्ट पेपर 2021 11th क्लास मिथमेटिक्स फेडरल और पंजाब बोर्ड चैप्टर नमबर 8 मिथमेटिकल इंडक्शन और बाइनोमियल थियोरम के शार्ट और लांग क्वेश्चिन के उपर डिसकेशन करेंगें। सबसे पहले डियर स्टुदेंट्स इंपॉर्टेंस आफ इस चैप्टर एकॉर्डिंग टू पंजाब बोर्ड इस चैप्टर में वह हमसे दो MCQ पूछेगा। टोटल शार्ट विश्चन तीन पूछेगा और एक हमसे लांग क्वेश्चिन पूछेगा। टोटल नंबर इस चैप्टर में थर्टीन होंगे। यानि के थर्टीन नंबर का जो पेपर है वह इस चैप्टर में से वह पूछेगा। According to Federal Board, Total MCQs यहां पे हमसे तीन पूछेगा, Total Shard Question हमसे वो एक पूछेगा, Total Long Question एट पूछेगा, Total Number जो है वो इस चैप्टर में वो मारे पास 15 होंगे, यानि के 15 Number का जो पेपर है वो इस चैप्टर में से लिया जाएगा, और यह मेरा Mostly Favorite चैप्टर है, और मैंने इसके लेक्टर जो हैं वो बड़े डीपली अंदाज के साथ और One by One Question करवाए थे, और मैंने अपने चैनल के उपर अपलोड किये थे, क्योंके Dear Students, इंतहाई शार्ट टाइम रह चुका है, क्योंके आज, I think so, Two August है, Three, Four, Two Days Behind और पांच को आपको पेपर है, अभी तक जो Students Objective के अंदर परशान हैं और उसको लेके अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो यह Students, यह उनके लिए वीडियो है, क्योंके अगर आप मेरे Notes को Buy कर लेते हैं, तो मैं Shorty के साथ कहता हूँ कि उनको तीन घंटे लगा लें, सिर्फ तीन घंटे, तीन घंटे के अंदर आपके जो Objective portion होगा, वो Clear हो जाएगा, और इन्शाला तबरक दाला आप इस काबल होंगे, कि Board के अंदर जितना मुशकल MCQ आजए, आप उसको Attempt कर लेंगे, मुझे से Buy करने के लिए, वो Contact करना चाहते हैं, इंस्टा पे जो Message करना चाहते हैं, Dear Students, मेरी Insta ID है जी, A.Kadir48, जो WhatsApp पे Message करना चाहते हैं, वो, मेरा WhatsApp नंबर है, 0341583491, एक मैं और Confusion दूर कर दूँ, कि Students mostly ये कहते हैं, कि Sir, ये Free नहीं मिलेंगे, ये Students, मैं किसी भी Students से एक रपिया भी लेने का रवादार नहीं हूँ, मेरा नहीं दिल करता कि मैं किसी Students से पैसे जो है, वो इस तरह लूँ, मेरा मकसद ये है कि मैं Students को बिलकुल Free ली पढ़ाऊं, असल रिजन ये है कि इन Notes की प्राइस सिर्फ और सिर्फ 300 है, क्यों 300 है, क्योंकि मैंने इनको सिर्फ लिखा है, ठीक है जी इनको मैंने लिखा है सिर्फ और जिसने इसको कंपोजट किया है, डिये Students उसकी मेनत है, और जब आप उसको जब आप Notes बाइ करेंगे, तो आपको नजर आएगा कि वो मेरा अकाउंट नहीं होगा, ठीक है, वो जिस बंदे ने कंपोजट किया हुए है, वो उसकी के अकाउंट के अंदर जाएगा, वो उसकी मेनत है, तो इसकी मेनत जो है वो राएगा नहीं जानी चानी, खेर दीए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम बात करते हैं जी, आगे इंपोर्टन क्वेश्चिन के उपर एक्सराइज, तो एक्सराइज, एक्सराइज 8.1 है, मारे पास इसके जो शार्ट क्वेश्चिन के अंदर डेफिनिशन हैं, पंजाब बोर्ड के हमाला से सबसे पहली जो डेफिनिशन है, प्रींसि पल्ज अफ मिठमेटिकल इंड़क्शन और प्रींसिपल आफ एक्सराइज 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 9.1 के नांग रिमेनिग क्वेश्चिन के उपर क्वेश्च्टन ग्वेश्चिन नंबर टू पंजाब रेड बोर्ड दोनों के लिए इं एक्सराइज 8.2 के उपर, डी ए स्टुनेंट्स शाइड क्वेस्टन है, एक्सराइज 8.2 के सबसे पहले पंजाब बोर्ड के लिए स्टेट दा बाइनोमियल थियोरम, सिर्फ स्टेट आपको आनी चाहिए, इसकी जो मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, वो बाइनोमियल थियोरम की आनी चाहिए, नेक्स्ट एक्जेम्पल नमबर टू, पेज नमबर का पार्ट वन एंड थ्री पंजाब बोर्ड के लिए इंपोर्टन है, क्वेस्टन फॉर का पार्ट वन फेडरल बोर्ड के लिए इंपोर्टन है, क्वेस्टन नमबर नाइन का पार्ट वन पंजाब बोर्ड के लिए इंपोर्टन है, क्वेस्टन नमबर नाइन का पार्ट एकसरसाइज 8.2 के लांग क्वेस्टिन के ऊपर क्वेस्टिन जी हमारे पास स्टेट एंड प्रूफ दा बाइनोमियल थियोरम फेडरल बोर्ड के लिए इसका जो प्रूफ है वो बड़ा इंपॉर्टन्ट है आपने इसको अची तरह प्रिपेर्ड करना है एकसरसाइज 8.3 के शाड क्वेस्टिन के ऊपर एकसरसाइज 8.3 के शाड क्वेस्टिन के ऊपर इसके part question number 4 का part 1 and 4 पंजाब बोर्ड के लिए important है जबके 2, 5, 6 और 7 जो है वो फेडरल बोर्ड के लिए important इसके part question number 5 का part 1 फेडरल बोर्ड के लिए and complete पंजाब बोर्ड के लिए यानि के ये question 5 जो है वो complete पंजाब बोर्ड के लिए important है नेक्स नमर पास question number 9 का part 1 पंजाब और फेडरल दोनों के लिए important है नेक्स नम बात करते हैं एक्सेसाइज 8.3 के long question के उपर question number 1 question है जी I think so इसकी जो statement है वो लिखी नहीं गई question है आपके पास जी question I think so लगा लें जी question 3 यह जो question 3 है उसका part 1 पंजाब बोर्ड के लिए important है जबके question 3 का part 4 and 5 फेडरल बोर्ड के लिए important है यह जो question आपकी screen के उपर show हो रहा है long question यह question number 3 है question number 3 का part 1 पंजाब बोर्ड के लिए and question 3 का part 4 and 5 फेडरल बोर्ड के लिए important है question number 3 है जी जिसके अंदर आपको वो कहता है find the coefficients of x raised to power n next मेरे पास question number 6 Punjab board के लिए important है question 7 federal and Punjab दोनों के लिए important है question number 10 federal board के लिए important है question number 13 Punjab and federal board दोनों के लिए important है so ये students ये थे हैं मारे पास guest paper 2021 chapter 8 mathematical induction and binomial theorem के अगर किसी भी students का इस chapter के related किसी किसम का question हुआ तो लाजमी comment section में पूछिएगा इंचाला तबारक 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 तब आपके साथ दोबारा मुलाकात होगी तबते के लिए जादे दीजिए assalamualaikum